Good morning friends, welcome to my YouTube channel mathematics with Avi Garg. स्वागत है स्टूडेंट्स आप सभी का इस नए लेक्चर में। हम पढ़ रहे हैं Laplace Transform और आज हम पढ़ने वाले हैं कि Periodic Function का Laplace Transform कैसे फाइंड आउट करते हैं। तो उससे पहले पता होना चाहिए Periodic Function क्या होता है, ठीक है, तभी तो आप बताएंगे ना उस फंक्शन का Laplace Transform. तो देखो सबसे पहले Periodic Function की ही Definition लिखी है, इसलिए कैसे बताते हैं हम किसी फंक्शन को पीरियोडिक। देखो कोई फंक्शन है एफ एक्स, वो पीरियोडिक कहलाएगा विद पीरियड अल्फा। कब? यदि फॉर ऑल एक्स के लिए f x plus alpha equally आ जाए एफ एक्स के, तो हम कह देंगे जो ये एफ एक्स है ना, आपने फंक्शन लिया है, ये Periodic Function है विद पीरियड अल्फा। यहाँ पर ये अल्फा कोई भी कांस्टेंट होगा, ठीक है, alpha is a positive constant. The least value of alpha greater than zero is called the period of f x. जो लीस्ट वैल्यू होगी ना वो हमें लेनी है पीरियड, वो होगा पीरियड एफ एक्स का। फॉर एग्जांपल ऐसे समझो f x is equal to आप ले लीजिए साइन एक्स, ठीक है, एफ एक्स हमने कोई फंक्शन साइन का ले लिया। मुझे बताइए sine two pi plus x की वैल्यू क्या होती है? साइन टू पाई एक्स बिल्कुल साइन एक्स के ही इक्वल होता है। Sine four pi plus x क्या होता है? Sine four pi plus x भी बिल्कुल साइन एक्स ही होता है, ठीक है। इसी तरह से अगर मैं सिक्स पाई ले लूँ तो ये भी बिल्कुल साइन एक्स ही होता है। तो ये वाली कंडीशन तो ये तीनों ही सेटिस्फाई कर रहे हैं, बट यहाँ पर हमने क्या लिखा है, लीस्ट वैल्यू। यहाँ पर यही नोटिस करने का है कि लीस्ट वैल्यू लेनी है। तो आप क्या कहेंगे यहाँ पर लीस्ट वैल्यू क्या है, two pi four pi six pi में से एक्स की अल्फा की लीस्ट वैल्यू लेनी है हमें, तो ये टू पाई लीस्ट है, यानी कि आप कह देंगे जो ये फंक्शन है ना एफ एक्स साइन एक्स है जो आपका f x is equal to, ये Periodic Function है, ठीक है, विद पीरियड, Periodic Function है विद पीरियड टू पाई, ठीक है, समझ आया। एफ एक्स आपको एक Periodic Function है जिसका पीरियड है टू पाई, समझ आई Definition. अब देखो इसका अगर Laplace Transform पूछे तो कैसे करना है। मेन टॉपिक आपका Laplace Transform चलना है, ये सिर्फ मैंने बताया है, पहले Definition पता होनी चाहिए जिस फंक्शन की भी हम Laplace Transform निकालना चाह रहे हैं। तो देखो हम मान लेते हैं एफ एक्स कोई भी एक Periodic Function है जो जिसका पीरियड कोई मान लेते हैं अल्फा, यही ग्रेटर देन जीरो, ठीक है। तो कोई एफ एक्स है जो कि Periodic Function है, जब ये Periodic Function है तो क्या सेटिस्फाई करेगा, ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई करेगा, यानी कि x plus n alpha is equal to क्या आएगा, एफ एक्स, ठीक है। हमने अल्फा को यहाँ पर एन अल्फा की तरह लिख लिया क्योंकि जैसे यहाँ पर टू पाई आया, फोर पाई आया, ठीक है, तो एन कोई भी नंबर होगा, एन की वैल्यू हो सकता है वन हो तो एक्स प्लस अल्फा ही आ जाएगा, सेम एज it is, ठीक है। और अगर ज़्यादा भी हो तो फिर उस तरह से आ जाएगा। तो यहाँ पर लिख लेते हैं एन इज इक्वल टू क्या है, वन टू, इस तरह से चल रहा है आपके पास। एफ एक्स कोई पीरियोडिक है तो Periodic Function का Laplace Transform क्या हो जाता है, फॉर्मूला है डायरेक्ट आप लोगों के पास वन अपॉन वन माइनस ई की पावर माइनस पी अल्फा, ठीक है, इंटीग्रेशन लिमिट है जहाँ जीरो से अल्फा ई की power minus p x f x d x, ठीक है। ये फार्मूला आप लोगों को याद रखना है, बहुत ही इम्पोर्टेंट फार्मूला है, ठीक है। राजस्थान यूनिवर्सिटी में दो हज़ार दो में पूछा गया है इसका प्रूफ, तो प्रूफ भी देख लेते हैं कैसे होगा, ठीक है। और यूनिवर्सिटी में भी पूछा गया है, बिल्कुल जोधपुर में भी पूछा था बीएससी में, तो वहाँ पर भी दो हज़ार पाँच में पूछा गया है। तो अच्छा क्वेश्चन है, प्रूफ एक बार देख लो, ठीक है। कैसे आया पता तो हो ना हमें ये फार्मूला। तो देखो वैसे इन जनरल हम क्या जानते हैं, कोई भी फंक्शन एफ एक्स हो, पीरियोडिक नहीं है ये, कोई भी फंक्शन जनरल एफ एक्स है तो उसका Laplace Transform हम डेफिनेशन जानते हैं, जीरो से इन्फिनिटी ई की power minus p x f x d x, ये होती है। ये हमने स्टार्टिंग में पढ़ी थी और इसकी हेल्प से तो हम बहुत सारे प्रॉपर्टीज़ निकाल चुके हैं, ठीक है। देखो ठीक है, ये फॉर्मूला हम जानते हैं। अब क्या करना है हमें, क्या सबसे पहले हम इस लिमिट को ब्रेक करेंगे, ज़ीरो से इन्फिनिटी है, हम चलेंगे यहाँ पर आपके पास क्या है एक्स प्लस एन अल्फा, यानी कि अल्फा किस तरह से चलेगा, एन की वैल्यू पुट करते जाएंगे। तो पहले वन करोगे तो अल्फा आ जाएगा, टू लिखोगे तो टू अल्फा आ जाएगा, थ्री लिखोगे थ्री अल्फा आ जाएगा, ठीक है। तो मैं इस लिमिट को कुछ इस तरह से ब्रेक कर रही हूँ, जीरो से अल्फा, ठीक है, ये वाला टर्म एज इट इज़ लिख लो, ई की power minus p x f x d x plus alpha से हम गए टू अल्फा तक, ठीक है, ई की power minus p x f x d x plus इसी तरह से टू अल्फा से फिर कहाँ जाएंगे, थ्री अल्फा पर, इस तरह से आपके पास चलता रहेगा। तो लिख लेते हैं टू अल्फा से हम लोग गए थ्री अल्फा पर, ई की power minus p x f x d x plus dash dash, इस तरह से चलता रहेगा एस ऑन, ठीक है। अब क्या करना है हमें, देखो अब हम कुछ सब्स्टिट्यूशन कर रहे हैं। फर्स्ट तो आप लोगों के पास ऐसे ही रखो, बस x की जगह u कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। फर्स्ट इक्वेशन में क्या सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं, x की जगह u। सेकंड इक्वेशन में क्या कर रहे हैं, x की जगह u प्लस अल्फा। इसमें क्या करेंगे, x की जगह u प्लस टू अल्फा, ठीक है। इस तरह से सब्स्टिट्यूशन कर रहे हैं, तो लिख लेते हैं। देखो क्या आ जाएगा आप लोगों के पास, देखिए लिख लीजिए पुटिंग। देखो फर्स्ट इक्वेशन में तो x की जगह सिर्फ alpha, x is equal to alpha. Second equation में, सॉरी सेकंड वाले पार्ट में x की जगह क्या कर रहे हैं, u प्लस अल्फा। इसी तरह से थर्ड में क्या कर रहे हैं, u प्लस टू अल्फा, ठीक है। इस तरह इस तरह से चलता जा रहा है एक्सेट्रा, ठीक है। किसी क्वेश्चन में इन, इन इक्वेशन नहीं, सॉरी इंटीग्रल में, इन फर्स्ट इंटीग्रल, सेकंड, ये थर्ड में, ठीक है, इस तरह से चल रहा है इंटीग्रल में रेस्पेक्टिवली। इस तरह से आप लोगों को करना है। तो फर्स्ट इक्वेशन में x की जगह अल्फा लिखा तो क्या चेंज आएगा, जीरो से अल्फा। लिमिट तो सेम रहनी है, x की जगह अल्फा करा है आप लोगों ने तो लिमिट चेंज क्या करोगे, x की जब जीरो रखोगे तो अल्फा जीरो आ जाएगा, वो लिख दिया, ठीक है। यहाँ पर x की जगह अल्फा लिखोगे तो क्या आ जाएगा, सॉरी x की जगह अल्फा नहीं लिखना, u लिखना है, ठीक है, u ले रहे हैं ना हम, सॉरी स्टूडेंट्स। तो देखो x की जगह जीरो लिखेगा तो u की वैल्यू जीरो आ गई, x की वैल्यू अल्फा लिखोगे तो u की वैल्यू भी अल्फा आ जाएगी, ठीक है। लिमिट सेम रहनी है। E की power minus p u f u d u plus, यहाँ पर सेकेंड इक्वेशन में x की जगह u plus अल्फा करोगे तो यहाँ पर अल्फा लिखो क्या आएगा, u is equal to zero, ऊपर लिखो टू अल्फा है तो यहाँ पर टू अल्फा लिखो तो टू अल्फा में से एक अल्फा गया तो एक अल्फा बचा, यानी u के वैल्यू क्या आ गई अल्फा, ठीक है, समझ आया। E की पावर माइनस पी, एक्स की जगह लिख देना है u plus alpha f u plus alpha d x की जगह क्या आएगा, तो देख सकते हो यहाँ पर इसको डिफ्रेंशिएट करो, x का डी एक्स हो जाएगा इज इक्वल टू you का हो जाएगा डी यू। अल्फा कोई भी कांस्टेंट है, स्टार्टिंग में बता दिया था अल्फा कोई पॉजिटिव कांस्टेंट है तो ये हो गया डी यू, ठीक है। इस तरह से ये वाला कहाँ करना है चेंज, थर्ड इंटीग्रल में, तो क्या आ जाएगा प्लस, देखो जब you x की value zero sorry two alpha करोगे यहाँ पर तो यू का लिमिट क्या आएगा जीरो, यहाँ पर x की जगह जब थ्री अल्फा लिखोगे तो क्या आएगा, थ्री अल्फा में से टू अल्फा गए तो वन अल्फा, तो यू का वैल्यू क्या आ जाएगा अल्फा, ठीक है। ई की पावर माइनस पी, एक्स की वैल्यू रख दो u plus two alpha f u plus two alpha, और आपके पास क्या है डी एक्स, तो यहाँ से भी देख सकते हो ये तो कांस्टेंट है तो डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा और ये आ जाएगा डी यू, ठीक है। इस तरह से चलता जाएगा एंड सो ऑन, ठीक है। अब देखिए कांस्टेंट टर्म है वो बाहर ले लीजिए, जीरो से अल्फा, ये इसमें तो कुछ भी कांस्टेंट नहीं है तो ई की power minus p u f u d u as it is आ गया, प्लस यहाँ मुझे बताओ ई की पावर क्या आएगी, ई की पावर माइनस पी यू और ई की power minus p alpha. Alpha एक कांस्टेंट है, पी एक कांस्टेंट है, तो ये पूरी टर्म एक कांस्टेंट हो गई, तो इसे हम ले लेते हैं इंटीग्रेशन से बाहर, तो ई की power minus p alpha integration से बाहर आ गया, इंटीग्रेशन में बचेगा ई की power minus p u और एफ कहाँ ये रहा, देखिए यहाँ से क्या बचेगा, एफ यू डी यू। क्यों? क्योंकि आप लोगों ने स्टार्टिंग में क्या दिया था, एफ एक्स है जो वो Periodic Function है, हम एफ एक्स को पीरियोडिक लेके चल रहे हैं। पीरियोडिक है मतलब ये वाली प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करेगा। तो यहाँ पर क्या है, you plus alpha, तो एफ यू प्लस अल्फा ये एक्स के लिए है, यू के लिए क्या दिक्कत है, एक्स की जगह वेरिएबल you कर दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। मैंने बताया था पहले भी Laplace Transform जब हम प्रूफ कर रहे थे प्रॉपर्टीज़, एक्स की जगह यू करो वाई करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता वेरिएबल से, ठीक है। तो यहाँ पर एफ यू प्लस अल्फा किसके इक्वल हो जाएगा, एफ यू के ही, क्योंकि हमें पता है Periodic Function की प्रॉपर्टी, ठीक है। इसी तरह से F U plus two alpha, यहाँ पर एन की जगह क्या आ गया टू, तो यू प्लस टू अल्फा भी क्या हो जाएगा, एफ यू के इक्वल, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों के पास क्या बचेगा, F U D U plus, इसी तरह से यहाँ पर देखो ई की पावर माइनस पी यू और ई की power minus P two alpha, alpha एक कांस्टेंट है, पी एक कांस्टेंट है, तो ये पूरा एक कांस्टेंट हो गया, इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा। इंटीग्रेशन में क्या बचा, ई की पावर माइनस पी यू, इसकी value F U periodic function की डेफिनेशन से और डी यू, ठीक है, एस ऑन, ठीक है। आप लोग नोटिस कर पा रहे हो ये सभी इंटीग्रेशन सेम है, तो कॉमन ले लीजिए, क्या आ जाएगा, जीरो से अल्फा ई की power minus P U F U D U हमने कॉमन ले लिया, ब्रैकेट में क्या बचेगा, यहाँ पर कुछ नहीं है यानी कि वन, यहाँ प्लस ई की power minus P alpha plus E की power minus P two P alpha plus इस तरह से सो ऑन चलता रहेगा। अब देखो आप लोगों को एक एक्सप्रेशन पता होगा स्टूडेंट्स, बहुत यूज़ किया जाता है, we know that one plus कोई भी एक्स वेरिएबल है, ठीक है, one plus x plus x square plus x cube, इस तरह से चलता जा रहा है। इसकी वैल्यू होती है one upon one minus x, इसके साथ कंडीशन होती है कि mod of x less than one, ठीक है। ये आप लोग एक्सप्रेशन याद रखिए, नहीं पता तो इसका यूज़ हम लोग यहाँ करने वाले हैं। देखिए x की जगह कुछ भी नहीं, e की पावर माइनस पी अल्फा है। एक्स स्क्वायर, जब x की जगह मैं क्या कह रही हूँ, e की पावर माइनस पी अल्फा है, तो एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, e की पावर माइनस पी अल्फा का स्क्वायर और पावर के ऊपर पावर यानी कि मल्टीप्लाई, तो e की power minus two P alpha. तो मुझे बताओ ये एक्स स्क्वायर ई की power minus two P alpha ये रहा, तो ये आपका x का काम कर रहा है, ठीक है, ये आपका x हो गया, ये आपका एक्स स्क्वायर हो गया, इसी तरह से एक्स क्यूब होगा कहीं, ठीक है, इसके बाद एक्स क्यूब होगा। तो आप लोग इसको इस एक्सप्रेशन की हेल्प से क्या लिख सकते हैं, ये आप लोगों के पास आ जाएगा जीरो से अल्फा ई की power minus p u f u d u, तो एज इट इज़ इससे आप लोग क्या लिख सकते हैं, one upon one minus x, x की जगह क्या है, ई की पावर माइनस पी अल्फा लीजिए, ठीक है। जहाँ कंडीशन क्या होगी, x mod of x less than one, यानी कि मॉड ऑफ ई की power minus p alpha less than one. इसका मतलब क्या हुआ, ई की power minus p alpha less than one, इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, ठीक है। मॉड फंक्शन ई की मॉड फंक्शन में क्या है, ई की पावर माइनस पी अल्फा, इसको आप लोग विदाउट मॉड भी लिख सकते हो, ई की power minus p alpha less than one, क्योंकि ये जो एक्सपेंशन वैल्यू आएगी जो भी आपकी एक्सपोनेंशियल पॉजिटिव आएगी, तो मोड का कोई मतलब ही नहीं है। मोड का काम क्या है, नेगेटिव को पॉजिटिव करना, ठीक है। तो इस तरह से लिख दीजिएगा इसको। एक कंडीशन और यहाँ पर क्या चल रही है आप लोगों की, पी ग्रेटर देन जीरो। आप लोगों को पता है डेफिनेशन में जब हम लिखते थे, जब आप एफ एक्स का Laplace Transform लिखते थे जीरो से इन्फिनिटी ई की power minus p x f x d x, तो यहाँ पर एक कंडीशन लिखते थे पी ग्रेटर देन जीरो होगा, ठीक है। तो इसके साथ एक और कंडीशन लिख लीजिए यहाँ पर, and p greater than zero, ठीक है। इसी फॉर्मूले का यूज़ करके तो हम प्रूफ कर रहे हैं आपका थ्योरम, ठीक है। तो यहाँ पर दो कंडीशन आएंगी, देखो क्या आ गया आप लोगों के पास, यहाँ पर वन अपॉन वन माइनस ई की power minus p alpha, bracket में लिख देते हैं इंटीग्रेशन जीरो से अल्फा ई की power minus p u f u और डी यू, ठीक है। अब वेरिएबल यहाँ पर u है तो यहाँ पर हम x चेंज कर देते हैं, ठीक है। वेरिएबल से बताया था कोई फर्क नहीं पड़ता, तो u की जगह x चेंज कर दो, वेरिएबल x y जो भी आप लिखना चाहो, x वेरिएबल कर देते हैं हम चेंज u को, ठीक है। तो क्या आ जाएगा आप लोगों के पास, l एफ एक्स पी क्या आ जाएगा, वन अपॉन वन माइनस ई की power minus p alpha integration zero से अल्फा ई की पावर माइनस पी, यू की जगह हम एक्स वेरिएबल ले रहे हैं, so p x f x d x. ऐसे ही हमने और भी प्रॉपर्टीज प्रूव करी हैं। समझ आया? ये आपके पास आ चुका है। ये एक Periodic Function है, इसका Laplace Transform ये होता है, ठीक है। यहाँ पर ये अल्फा क्या है, इस फंक्शन का पीरियड है, ठीक है। अल्फा क्या है, इस फंक्शन का पीरियड है जो कि ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है। जीरो टू अल्फा लिमिट है, तो यहाँ से भी समझ सकते हैं अल्फा ग्रेटर देन जीरो ही होगा। समझ आया? एग्जाम्पल देखें इस पे बेस एक, तो देखो एग्जाम्पल के लिए हम ले लेते हैं कोई भी फंक्शन एफ एक्स ले लेते हैं। इस तरह से दिया हुआ है आप लोगों को कि इस एफ एक्स की वैल्यू साइन एक्स है, कब, जब एक्स आपका जीरो से पाई के बीच में है।
इक्वल टू रहने दो क्योंकि साइन जीरो तो फिर जीरो ही हो जाएगा, जीरो तो हम अलग से ले रहे हैं नीचे, ठीक है, तो यहाँ पर इक्वल रहने दो, ठीक है। तो x कहाँ वेरी कर रहा है, जीरो से बड़ा है और पाई से छोटा है, और एफ एक्स की वैल्यू जीरो होगी कब, जब x की वैल्यू पाई से बड़ी है और टू पाई से छोटी है, ठीक है। राजस्थान यूनिवर्सिटी में आया हुआ क्वेश्चन है, तो देखो कैसे करते हैं। राजस्थान यूनिवर्सिटी में आया हुआ क्वेश्चन है, तो देखो एफ एक्स कुछ इस तरह से दिया हुआ है और इसका पीरियड दिया हुआ है। यहाँ पर पीरियड की तो हमें जरूरत है ना, अल्फा लिमिट कैसे लगाओगे, तो f x has period two pi. Then आपसे पूछ रहा है एफ एक्स का Laplace Transform बता दीजिए क्या होगा। तो देखो इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं, फॉर्मूला हमारे पास है ही, ये रहा, ठीक है, दोबारा लिख नहीं रहे, यहीं से आप लोग देख सकते हो। देखो क्या आ जाएगा, L f x p is equal to integration zero से अल्फा, अल्फा अपने क्वेश्चन में क्या दिया है, पीरियड दिया हुआ है टू पाई, तो जीरो से टू पाई ई की power minus p x f x d x upon में क्या आने वाला है, वन माइनस ई की power minus p alpha, alpha की वैल्यू टू पाई दी हुई है। तो लीजिए पहले इस इंटीग्रेशन को सॉल्व कर लेते हैं, फिर यहाँ पर वैल्यू लिख देंगे, ठीक है। तो नाउ इंटीग्रेशन सॉल्व कर रहे हैं हम पहले, ई की power minus p x f x d x, ठीक है। एफ एक्स की वैल्यू क्या दी हुई है, ये रही, लिमिट भी ब्रेक करनी पड़ेगी क्योंकि एफ एक्स की वैल्यू अलग अलग है लिमिट्स के अकॉर्डिंग। तो ज़ीरो से पाई के लिए ई की power minus p x, f x की वैल्यू क्या है, साइन एक्स, तो लीजिए, और आपके पास डी एक्स, ठीक है, प्लस अब कहाँ चलना है, पाई से टू पाई, तो जीरो से पाई तो ये आ गए और फिर पाई से टू पाई हो गई लिमिट कंप्लीट, जीरो से टू पाई पहुँच गए हम, जीरो से टू पाई तक। ई की power minus p x f x, तो एफ एक्स है पाई से टू पाई तक के लिए जीरो, इसकी वैल्यू आ गई जीरो और ये आपके डी एक्स। ये वाला इंटीग्रेशन तो जीरो हो गया, हमें सॉल्व करना है सिर्फ ये वाला इंटीग्रेशन, तो क्या आ जाएगा, सॉल्व कर लेते हैं। दो फंक्शन है एक्स के, आईलेट, ठीक है, उसकी हेल्प से करना पड़ेगा हमें, तो फर्स्ट और सेकंड मान लेते हैं। आईलेट के according, ILATE inverse logarithm algebraic trigonometry exponential, exponential last में है, साइन ट्रिग्नोमेट्री ये रही, फर्स्ट नंबर पर ये है, सेकंड ये है, फर्स्ट इसको माना, सेकंड इसको, इंटीग्रेट कर दीजिए। इंटीग्रेट बाय पार्ट्स क्या होता है, फर्स्ट फंक्शन को रखा सेकंड का इंटीग्रेशन, तो ई की पावर माइनस पी एक्स का ई की power minus p x upon minus p, ठीक है। लिमिट चल रही है ज़ीरो से पाई माइनस, फिर क्या होता है फर्स्ट फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन, तो साइन एक्स का differentiation cos x, second function का इंटीग्रेशन यानी कि ई की power minus p x upon minus p, और फिर होता है आप लोगों के पास कंप्लीट का इंटीग्रेशन, यही फार्मूला होता है, ठीक है। क्या आ जाएगा, यहाँ पर लिमिट अप्लाई कर दो, देखो माइनस वन अपॉन पी तो बाहर ले लेते हैं, पहले अप्लाई करना है पाई, तो क्या आएगा ई की पावर माइनस पी पाई, ठीक है, और साइन पाई, क्लियर। फिर माइनस जीरो करना है तो ई की पावर माइनस पी जीरो यानी कि जीरो, और यहाँ से क्या आएगा साइन जीरो। आप लोगों को पता है sine n pi is equal to होता है ज़ीरो, तो यहाँ पर एन की वैल्यू अगर वन रखी तो क्या आएगा साइन पाई, उसकी वैल्यू ज़ीरो, तो ये जीरो हो गया, साइन जीरो की वैल्यू ज़ीरो ही होती है, तो ये वाला कंप्लीट वैनिश हो गया टर्म, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी जीरो माइनस, इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये देखो minus minus plus one upon p, integration में क्या बचा ई की power minus p x cos x d x, limit है ज़ीरो से पाई, ठीक है। अब करना है हमें इसका इंटीग्रेशन, तो आप लोगों को एक फार्मूला पता होगा स्टूडेंट्स, इंटीग्रेशन ई की power a x cos b x, ठीक है। इसका इंटीग्रेशन क्या होता है ई की power a x upon a square plus b square a cos b x plus b sine b x. बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, याद रखिए, ठीक है। डायरेक्ट इंटीग्रेशन है, इसका आप लोग नहीं कर सकते हैं इस तरह से, क्यों? अब आप कॉस को आप देखो इस वाली टर्म में लास्ट बाद वाली में क्या करना पड़ता है, फर्स्ट का डिफ्रेंशिएशन, तो कॉस को डिफ्रेंशिएट करोगे साइन आ जाएगा, फिर यहीं अटक जाओगे, ठीक है। तो इसलिए फार्मूला है, याद रखो, इंटीग्रेशन ई की power a x cos b x का क्या होता है, ई की power a x upon a square plus b square, और आपके पास ये टर्म, क्लियर। देखो चाहते तो हम यहाँ पे भी यूज़ कर सकते थे, मुझे उस वक्त याद नहीं आया फार्मूला, ठीक है। ई की power a x sine b x का भी फार्मूला होता है, ठीक है, मुझे याद नहीं आया, अभी याद आया। तो देखो इसका क्या होता है, ई की power a x upon a square plus b square a sine b x minus b cos b x, ठीक है। तो इस फार्मूले से डायरेक्ट इसको आप लोग इंटीग्रेट कर सकते हैं, ये तो ज़ीरो हो ही चुका है, इसको इस फार्मूले से डायरेक्ट इंटीग्रेट करें, करके देख लीजिए, देखो करके देखो क्या आएगा, ई की पावर ए एक्स यानी कि ये एज इट इज़ आ जाना है, तो ई की पावर माइनस पी एक्स, ठीक है। देखो यहाँ कर लेते हैं, क्या आ जाएगा आप लोगों के पास इसका इंटीग्रेशन ई की power minus p x upon a square plus b square. तो देख लो ए यहाँ है बी यहाँ है, यहाँ पर क्या है माइनस पी है और यहाँ क्या है वन, तो क्या आ जाएगा आप लोगों के पास माइनस पी का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, यानी कि पी स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, bracket a sine b x, a sine b x, तो यहाँ पर क्या है माइनस पी साइन एक्स, ठीक है, minus p sine x minus b यानी कि ये वाली टर्म, यानी कि यहाँ पर क्या है वो टर्म वन, ठीक है, कॉस बी एक्स यानी कि साइन बी एक्स की जगह क्या कर देना कॉस बी एक्स, तो यहाँ क्या आ जाएगा कॉस एक्स, ठीक है, समझ आया, फॉर्मूले से डायरेक्ट इंटीग्रेशन हो जाएगा। लिमिट अप्लाई कर देंगे, लिमिट कहाँ जा रही है जीरो से पाई तक, तो जीरो से पाई, ठीक है। देखिए लिमिट अप्लाई कर लेते हैं, क्या आ जाएगा आप लोगों के पास, देखो इंटीग्रेशन is equal to चल रहा है आप लोगों के पास, किसके किसकी वैल्यू निकाल रहे हैं हम, ये वैल्यू निकाल रहे हैं जीरो से टू पाई ई की power minus p x f x d x की, ठीक है। लिमिट अप्लाई करिए, एक्स की जगह पहले पाई लिखना है, p square plus one constant है, इसको तो बाहर लिख लेते हैं, है ना। लिमिट अप्लाई करो, ई की power minus p pi minus p x की जगह हमने पाई लिखा तो क्या आ जाएगा पाई माइनस कॉस पाई, ठीक है। फिर माइनस लोअर लिमिट रखोगे तो क्या आएगा ई की पावर माइनस पी जीरो, तो यानी कि जीरो लिख लेते हैं डायरेक्ट, ब्रैकेट में minus p sine zero minus cos x, तो कॉस जीरो, ठीक है, और ये ब्रैकेट बंद, बाहर चल रहा है p square plus one, clear. देखो सॉल्व करते हैं, is equal to one upon p square plus one. देखो यहाँ से मैंने बताया साइन एन पाई जीरो होता है, तो ये साइन पाई जीरो हो गया, ये कंप्लीट टर्म जीरो, ठीक है। कोस पाई की वैल्यू क्या होती है माइनस वन, तो क्या आ जाएगा माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा, तो क्या बचा ई की पावर माइनस पी पाई, ई की पावर जीरो वैल्यू वन होती है, हम लोगों को पता है। साइन जीरो जीरो हो गया, तो ये वाली टर्म तो ख़त्म हो गई। कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, कॉस जीरो वन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा और क्या आ जाएगा वन, ठीक है। तो यही आंसर है आप लोगों के पास। सॉरी सॉरी ये तो हम लोगों के पास इसकी वैल्यू आई है, सॉरी स्टूडेंट्स, आप लोगों को निकालनी किसी थी एल एफ एक्स की, एफ एक्स का Laplace Transform निकालना है, तो ये उस इंटीग्रेशन की वैल्यू आई है। तो यहाँ पर क्या आई इंटीग्रेशन की value one upon p square plus one e की power minus p pi plus one, इसमें डिवाइड किसका करना था आप लोगों को वन माइनस ई की power minus two p pi का, यही तो था ना। तो अब ये आंसर आया है, तो इसको कुछ अच्छे से लिख लिया जाए, क्या आ जाएगा आप लोगों के पास ये ऊपर टर्म है ई की power minus p pi plus one upon p square plus one और मल्टीप्लाई में क्या आ जाएगा ये वाली टर्म। इसको देखो मैं कैसे लिख रही हूँ, वन का स्क्वायर वन ही होता है माइनस ई की पावर माइनस पी पाई का स्क्वायर, ठीक है। फार्मूला बन रहा है a square minus b square का। क्या होता है a square minus b square होता है a minus b a plus b. A की जगह यहाँ पर क्या है वन, बी की जगह क्या है बी स्क्वायर, बी की जगह क्या है ई की पावर माइनस पी पाई। क्या फॉर्मूला होता है a minus b a plus b. तो इसको किस तरह से लिख दोगे, ई की power minus p pi plus one upon p square plus one as it is चल रहा है। ए माइनस बी यानी कि वन माइनस ई की power minus p pi, a plus b यानी कि वन प्लस ई की पावर माइनस पी पाई। देख सकते हो यहाँ से ये वाली टर्म से ये वाली टर्म कैंसिल आउट हो गई, तो आंसर क्या आया one upon p square plus one, one minus e की पावर माइनस पी पाई। ये आपके पास आ चुका है एफ एक्स का Laplace Transform. समझ आई स्टूडेंट्स आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ क्वेश्चंस करके जाइए, पीरियोडिक फंक्शन के एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। सो थैंक यू स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ और अच्छे एग्जाम्पल के साथ। Thank you, thank you so much.